फाइनली यार कितने सारे मुश्किलों के बाद में मुझे ये फिल्म देखने का मौका मिला है मैंने फिल्म देखी है फ्लाइट और यकीन मानो ये इंडिया का सबसे most underrated फिल्म होने वाला है इस फिल्म को जितनी screening और जितनी audience मिलनी चाहिए थे वो नहीं मिली है लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ ट्रेलर के वक्त में भी कहा था और इस बार भी कह रहा हूँ कि मानना पड़ेगा confidence इस maker को जी हाँ इस film की ending scene जो है आपको ये बता देगी कि जिसने इस film को बनाया है उसकी confidence किस level पी थी अब वो over confidence बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि उनको पता है कि इंडिया में कुछ audience ऐसे भी है और खास करके कुछ ऐसे class भी है जो अलग content देखने का बहुत जादा इच्छा रखती है और उनको ये movie जो है बहुत जादा पसंद आईगी चलो सीधी बात करते हैं story की trailer के time पे सभी ने कहा था कि पूरी film ही देखा दी अब दिखाने के लिए बचा क्या है मुझे भी बिल्कुल ऐसे ही लगा था और मैंने भी अपने trailer review में यही कहा था कि trailer का जो आफरी scene है वो नहीं देखाना चाहिए था वो बहुत बड़ा spoiler हो गया है लेकिन यकीन मानो there is no spoiler in the trailer और trailer में जो भी चीज़े देखाई गई है उससे बहुत जादा कुछ जानने के लिए बाकी है इस film के अंदर में देखो कहानी देखाई जाती है कि एक बहुत बड़ा businessman जो कि aircraft business चला रहा है जो कि एक domestic और international flight के उपर में है कि भाई लोग उनके flight पे आना जाना करते है और अचानक से एक flight में हाथसा हो जाता है अब वो हाथसा जो है बहुत ज्यादा भारी पड़ता है पूरी company को अब इस company के owner कौन है इस company के owner है मोहित चडड़ा यानि इस film के hero और उनका जो character दिखाया गया ना boss जी हाँ बड़े-बड़े stars को जैसे दिखाया जाते ना फिल्मों में वो बहुत ही over लगता है लेकिन यहाँ पर मुझे जरा भी over नहीं लगा और एकदम perfect entry दिखाई गई है और entry की एक scene है जिसके अंदर में Mohit Chatta कहते है तुम लोग मुझे ढूंड रहे है और मैं तुमारा यहाँ इंतजार कर रहा हूँ और इस dialogue के फॉरण बात कहते है कि क्या करो यार मेरी opening scene थी और बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं यह dialogue मारो तो मैंने मार दिया उसके बाद से कुछ action scene होते है और humor से भरा हुआ action scene होता है यानि एक तरफ में fight चल रही होती है और दूसरी तरफ में को मुझसे जादा handsome और smart बंद तुम्हें मिल नहीं सकता इन सबी डायलोग को आप सुनोगे न तो आपको कहीं पर भी over नहीं लगेगा और आप बहुती ज्यादा enjoy करोगे trust me Mohit Chatta का dialogue delivery बहुती exciting लगेगा और बहुती engaging लगेगा अब कहानी पर आते हैं कि कहानी जो हमें trailer में दिखाया गया था exactly वही चीज इस गुर्म के अंदर में दिखाया जाता है same to same और वो scene को मैं जादा spoil नहीं करना चाहूँ बस इतना कहूँगा कि उस scene से पहले आपको बह flight में hijack हो जाते हैं वो flight किस तरह का flight है वो देखाया जाता मतलब just like a private jet और एक बहुत बड़े businessman का private jet कैसा होता बिल्कुल वैसे ही हर चीज़ के एक businessman जो है अपने private jet में सफर कर रहा होता है पर इन सभी scenes के बीच में जो है आपके social message भी मिलता है कि लोग यहाँ पीने के पान है hijack होने से पहले का एक चीज मैं मिस कर दिया हूँ वो चीज यह है कि big boss में एक time contestant रह चुके प्रितम सिंग भी यहाँ पे as a pilot देखे गया है और यहाँ पे जो उनकी इंट्रियों जो casting मुझे लगी है ना बहुत एक दम पॉफेक्ट लगी है मतलब एक pilot कैसा होता है एद अभी spoiler नहीं देना चाता हूँ जहां से spoiler शुरू होगा आपको पता चल जाएगा वहां से आप चाहो तो skip कर सकते हो फ्लाइट हाइज होने से पहले पूरे फ्लाइट के अंदर में सिफ रहते है कुल मिलाकर पांच जन यानि हीरो दो फ्लाइट एटेंडेंट और दो पाइ कोडिनेट करने की कोशिश कर रहा हूँ जब भी उनके साथ में बात करने की कोशिश कर रहा हूँ तो turbulence बढ़ सी जाती है अब इनको क्यों आई जैक क्या है इसके पीछे का मोटिफ क्या है और यह किस तरह से अपने आपको मांसे निकालते हैं आप देखो second half में हो सकते है कि आप कहोगे कि यह थोड़ा humorous हो गया है लेकिन आप सही से ध्यान दो तो first scene जहां से मोहित चड़ा को दिखाया जाता है उनके character को explain किया जाता है वह वहीं से देखे जाते कि काफी ज़्यादा फिल्मी और फिल्मी डायलोंग बाणने में expert रहते हैं और वह बात-बात में बात करते हैं कि जमीन में क्या हो रहा होता है यानि इनके जो दादाजी होते हैं वह किस तरह से situation का handle करते हैं और किस तरह से इनको डूंडा जाता है यह सारी चीज बहुत ही इंट्रस्टिंगली होती है अब यहां से spoiler शुरू हो रहा है पहले से मैं बता दे रहा हूं देख हम किसको इसका दोशी ठहरा सकते हैं पर यहां पर हीरो का कहना होता है कि दोशी हम खुद है हम माफी मागेंगे और सभी को compensation देंगे जितने भी लोग मरें उनकी family को जितना भी देना पड़े वो हम ज़रूर देंगे और इसका नुकसान हम खुद उटाएंगे अब यह है जो के पूरे flight को hijack करते हैं और hijack करने के बाद उस flight में खुद नहीं रुपते अपने co-pilot को मार देते हैं उसके बाद से documents लेकर के वो सारे documents जिसके वैसे यह साबित हो सकता था कि जो plane crash हुआ है उसमें क्या ऐसी कराबी थी जिसके वज़े से यह हाथसा हुआ है उस पता चलता है कि cockpit में कोई है ही नहीं और उसके अंदर में pilot अल्री मर चुके हैं अब इस situation को जिस पल से वो जानते हैं उस पल से यह सुचना शुरू करते हैं किस तरीके से plane को जो है अपने हाथ में लिया जाए अब हाँ एक चीज हो सकता है कि आप बोलोगे कि plane इतने दिर तक इतने घंटों तक बस यहीं चला जा रहा था autopilot mode पे और वो ना down हुआ ना कुछ भी problem हुया बस चला जा रहा था और इसको होश भी नहीं था कि वो सोया हुआ है और यह plane की हालत ऐसी हो चुकी है अब इस चीज को जो है for the entertainment for the sake of entertainment आपको ignore करना पड़ेगा और इतना तो ह करी सकते है फिल्म के नाते अब इस situation को जैसे वह handle करना शुरू करते तभी पता चलता है कि उन्हीं के partner में से किसी एक ने जो है उनको मानने की कोशिश की है और पूरी तरह से यह भी announcement की तयारी कर लिया है कि वह एक plane crash में जो है already वो मर चुके है और अब जो है कहानी कुछ अलग तरह से चलने वाली है अब इस चीज को जो है बहुत स्मार्टी वह handle करते है अब यह सारी चीज जब चल रही होती है तो नीचे में जो उनके दादा जी होती है यानि पवन मलहतरा साथ वह धीरे जैसे इससे इंवेस्टिगेट करना शुरू करते हैं उनको पता चल ज होगा की वहाँ प्लेन को आपने ले लिया है और ही जो है उस प्लेन को कंट्रूल करने की कोशिश कर रहा होता है भी बटन होता है जो कि एजेक करके हो था डारिक्ट एजिएक आई थिंक कि उसके वगजे से आप पूरा प्लेन को जो है पीचे छोड़ सकते हो आप सिफ कॉ सकता उसके बाद से दिखाई जाती है लैंडिंग कैसे होने वाली है उस लैंडिंग से पहले उन तीनों पार्टनर्स को जो है रूफटॉप पे लाया जाता है और रूफटॉप पे लाने के बाद में उनके ऊपर में ही प्लेन लैंड कर दिया जाता है अब यह लैंड जब हो इग्जैकली įह जो लाई ने प Τοैक को घूमा के रख दिया बुटी स्टोड़ी को घूमा के रख दिता है कि काम हो गया वट डूभी नियु कहा गया और को पैलेट जो पाइलेट को कहा जाता है कि अब तुम निकल सकते अब यहां से क्या सीने वास ऐसा बताया जा रहा है कि हीरो के दादा जी जो है इस सारे कांड में पूरी तरह से हल्प किये हैं और हमेशा से जो पाइलेट उनके साथ में हुआ करता था हीरो के साथ में उस दिन उसको रोका गया कि वो ना जाए और वो छुट्टी पे जा चुका था या फिर कहाने कुछ और है इन सारे कन्फुजन के साथ में पूरे फिल्म को एंड की जाती है और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि क्या कॉन्फिडेंस है यानि मेकर्स को डिरेक्टर को इस बात का पूरा पाता था कि ये फिल्म किस तरह से लोगों के दिल में चा होने वाला है कहां पर कहानी तर्न होगी और एंड कैसे होने वाला है इतनी टाइट आरेक्शन मिंस हैट सॉफ मैं तो लास्ट फ्रेम आफ दे मूवी स्क्रीन पर लिखाव आता है कि फ्लाइट 2 फ्लाइंग अगें इन 2023 यानि देख रहे हो भाई का कॉंफिडेंस उनको पता ह है कि exactly क्या होने वाला है और इस फिल्म की कहानी पार्ट 2 अल्रेडी रेडी है बस इसको रिलीज करने भर का वक्त है अब अगर आपने इस फिल्म को सही से सपोर्ट नहीं किया तो भाई इस फिल्म का पार्ट 2 आने में बहुत टाइम लग सकता है हो सकता जो टाइम प्रामि रखा गया था ना बॉस यह मूवी भी उतनी ही अंडरेटिट होने वाली है I don't know कि आपको कितना अच्छा लागा लेकिन मुझे इस फिल्म का थ्रिल ट्विस्ट और जितनी भी चीज़े थी वह बहुत ही दमदाल लगी कुछ लोग कह सकते है कि VFX बहुत पूर है अरे आप जब तक सपोर्ट नहीं करोगे तो अच्छे VFX के लिए बजट कहां से आएगी और इनको कैसे समझ में आगा कि लोग पसंद कर रहे हैं जब लोग किसी चीज़ को पसंद करते ना तो उसके मेकर सोचते हैं कि और बेटर इनको दिखाया जाए So that's it from my side that was my story and ending explanation that was my honest review what do you think आपने मुवी देखा तो बताओ आपको कैसा लगा और आपने कहां पे देखा है नहीं देखा है तो प्लीज यार जाओ देखो इस मुवी को सपोर्ट करो कहीं ना कहीं से यार इस मुवी को ट्रेंड करो कि ताके इसका पार्ट तू धमाकेदार तरीके से है और ऐसे किसी ने मेरे वीडियो के कमें सेक्षिन पर जाकर के लिखा था कि सॉलमन बॉइ के फैंस लोग जो है ना उनकी जल रही है कि ऐसी मुवी कैसी बन सकती है तो भाई इट वस अ हिलीरियस कमेंट जिसने भी किया था था थम्स अफ फ्रम मैं साइड अर्ड मैंनो इसको हाट दे दिया है सो मिलता हो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खत्म बाई बाई टाटा गुडबाई गया